नमस्ते, Regionalflavours में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू बोंडा की रेसिपी, जिसे Maharashtra में batata vada भी कहते हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन का घोल तैयार करेंगे। एक बोल में हम लेंगे डेढ़ कप बेसन और इसमें डालेंगे एक tbsp चावल का आटा। चावल का आटा यूज़ करने से ये क्रिस्पी बनता है और तेल नहीं पीता। फिर डालेंगे स्वादानुसार नमक, वन फोर्थ टीस्पून हींग, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर। हमें हल्दी पाउडर इससे ज़्यादा नहीं डालना है। उसके बाद हम डालेंगे इसमें वन फोर्थ टेबलस्पून मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर का प्रयोग भी हमें इससे ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो बोंडा का जो ब्राइट येलो कलर आता है वो नहीं आ पाएगा। पानी डालने से पहले एक बार हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। हम इसमें पानी डालते हुए इसे मिलाते जाएंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े। हमें बेसन का रनी बैटर नहीं चाहिए, इसलिए इसमें हम पानी बहुत ही थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। मैं चाहती हूँ कि अगर आप बोंडा पहली बार इस वीडियो को देखने के बाद बनाएं तो आपका बोंडा पहली बार में ही सही बने, इसलिए आप इस स्टेप को बहुत ही ध्यान से देखिए कि मैं कितना थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें डाल रही हूँ और इसे मिला रही हूँ। मैं ये आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मैंने जब पहली बार बोंडा बनाया था तो मुझसे बेसन थोड़ा गीला हो गया था और तेल में जाते ही बोंडा फट गया था। इसलिए बोंडा बनाने के लिए हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी Perfect होनी चाहिए। अब ये देखिए, ये हमारा Perfect बैटर बनकर तैयार है और इतना पानी बच गया है, यानी कि डेढ़ कप बेसन के लिए आपका एक कप से थोड़ा कम पानी लगेगा। अब हम इसे ढककर आधे घंटे के लिए रख देंगे और फिर एक पैन में डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच रिफाइंड ऑयल और उसमें डालेंगे वन फोर्थ टीस्पून सरसों, उसके बाद वन फोर्थ टीस्पून जीरा, एक लाल मिर्च को तोड़कर हम इसमें डाल देंगे। फिर हम सात से आठ काजू को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़कर इसमें डाल देंगे। हम एक बार चला लेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि ये जले नहीं। इनको हम धीमी आंच पर पकाएंगे। एक से दो मिनट के लिए भुनने के बाद हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, दस से बारह लहसुन की कलियां बारीक कटी हुई और एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ। इनको हम कढ़ाई में डालकर बाकी चीज़ों के साथ मिला लेंगे और इन्हें तब तक भुनेंगे जब तक ये सुनहरे नहीं हो जाते। अब ये हल्के सुनहरे हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और इन मसालों को हम इसके साथ मिला लेंगे। अब इन्हें हमने भुनकर अच्छी तरह से सुनहरा कर लिया है।
अब इसमें हम हाथों से मसलकर चार उबले हुए आलू डाल देंगे। हमें आलूओं को इस तरह से हाथों से मसल कर ही प्रयोग करना है। इसे हमें ग्रेट नहीं करना है। और आलू को थोड़ी देर पहले ही उबाल कर रख लीजिए, बल्कि इन्हें फ्रिज में डाल दीजिए ताकि इनमें थोड़ा भी पानी ना रह जाए। यहाँ पर मैंने चार बड़े आकार के आलूओं का प्रयोग किया है। और आलू डालकर हम इसे बाकी के मसालों के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे। जब आलू थोड़ा मसालों के साथ मिल जाए, तब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक और वन फोर्थ टी स्पून काला नमक। अब धीमी आंच पर हम आलू को तीन से चार मिनट तक के लिए पकाएँगे और इसे तब तक मिलाते हुए पकाएँगे जब तक पूरा आलू पीला ना हो जाए और तीन से चार मिनट तक भुन ना जाए। आलू को भुनने के बाद हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस। यहाँ पर मैंने आधे से थोड़े ज़्यादा नींबू का प्रयोग किया है। आप चाहें तो नींबू की जगह अमचूर पाउडर का भी प्रयोग कर सकते हैं। और नींबू का रस डालकर मैंने गैस को बंद कर दिया है और अब हम नींबू के रस को आलू के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसके ठंडा होने के बाद हम इसके मीडियम साइज़ के बॉल्स बना लेंगे। हमें बॉल्स को ना ही बहुत छोटा बनाना है और ना ही बहुत बड़ा। अगर हम बॉल्स को बहुत ज़्यादा बड़ा बना देंगे तो हमें इन्हें तलने के लिए ज़्यादा तेल का प्रयोग करना पड़ेगा। और अब हमने पूरे आलू के बॉल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। हमने जो बैटर बनाकर तैयार किया था, उसमें हम डालेंगे एक चुटकी बेकिंग सोडा। और जो तेल हम इसको तलने के लिए गर्म कर रहे हैं, उसमें से एक टेबलस्पून तेल। ये तेल हल्का सा गुनगुना होना चाहिए। हम बेकिंग सोडा और तेल को बैटर के साथ इस तरह से फेंटते हुए मिला लेंगे। फिर हम बैटर में एक बॉल डाल देंगे और उसे एक फोक या फिर एक स्पून की सहायता से अच्छी तरह से बैटर से कवर कर देंगे। जब ये बैटर से पूरी तरह से कवर हो जाए, तब हम इसे बोल से निकाल लेंगे और इसको जो तेल हमने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था, उसमें डाल देंगे और एक एक करके तीन से चार बोंडा हम कढ़ाई में डाल देंगे। हम बोंडा को तब तक नहीं छुएँगे जब तक ये अपने आप कढ़ाई ना छोड़ दें। हम पलटे से ऊपर की तरफ़ इन पर तेल डालते रहेंगे और जब ये कढ़ाई से अलग होने लगे तो इन्हें पलट देंगे ताकि ये दूसरी तरफ़ से भी पक जाएँ। इसी तरह से पलटते हुए इन्हें हम तब तक तलेंगे जब तक ये अच्छी तरह से सुनहरे नहीं हो जाते। और ये देखिए, अब ये सुनहरे हो चुके हैं। अब हम इन्हें कढ़ाई से निकाल लेंगे। हमने इसके साथ खाने के लिए थोड़ी सी मिर्च भी तल ली है। मिर्च को बीच से फाड़ कर तलें। और अब मैं एक बोंडा को आपको काट कर दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छा बना है और इस पर बेसन की जो कोटिंग हुई है वो कितनी इवन हुई है। ये ना तो ज़्यादा पतली है और ना ही बहुत मोटी। ये अभी बहुत गर्म है, इसलिए इसे हम सावधानी से काटेंगे। और बेसन की कोटिंग दिखाने के लिए मैं इसे कैमरे के पास ले आती हूँ।
और ये देखिए कितनी अच्छी कोटिंग है। ये ना तो बहुत पतली है और ना ही बहुत मोटी, और ये बहुत ही इवन है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूलें। इस वीडियो को अपने भुक्खड़ दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। आपसे मिलते हैं हम अगली वीडियो में।